सन्नी देवल बॉलिकुट इंडिस्टी के वन वा दा बैतरीन एक्टरों में से एक हैं जिनकी लास्ट फिलिम आई थी चुपजो की सिनमों को में सूपर डूपर हिट रही काफी सालों बाद सन्नी देवल भी दमाका मचा रहे हैं हाल फ्लाल मां बहुत सा अब सब्सक्राइब बात करों सन्नी देवल की फिलिम जो होने वाली है गदर 2 गदर 2 एक एक्टन ड्रामा फिलिम होने वाली है जिस फिलिम को डारेक्शन देर है अनिल सर्मा जिन्होंने 2021 माई गदर को दिया था जिसने 10 करोर टिकट बेच कर बाक्स आपिसर ब्लोग बश्टर रही थी जिहां दोस्तों तो ये फिल्म उसी का सिक्वल होने वाला है जिसके लीड रोल में आपको फिर से सनी देउल अमिसा पटेल उतकर सर्मा जो कि अब बड़े हो चुके वही नजर आने वाले इस फिल्म की जो सूटिंग हो भी कम्प्लेट हो चुके टीजर भी सिनेमा गरों में आचुका है क्योंकि हाल फिलाल में गदर को री रिलीज किया गया है जहांपर इसका टीजर भी दिखाया गया है और टीजर जल यूटूब पर भी आया और फिल्म की जो कहानी है वो काफी जादा बहतीन लग रही है, इसके टीजर को देखने के बाद, जहां आपको कहानी देखने को मिलने वाली है, 17 साल बाद गी, यानि कि 1971 में क्या हुआ पाकिस्तान में, और कैसे सनी देवल पाजी का बेटा हुआ बड़ा और गया पाकिस्तान, जहां से सनी पाजी उसे बचा के वाली है, यानि कि तारह सिंग फिर से पाकिस्तान जाएगा, और फिर से धमाका मचाएगा, तो आपका तरद इस फिल्म को जो पड्यूस करेंे वहां निल सर्मा करें, यानि कि जी स्टूडिया के बेने तलि इस फिल्म को बनाया जा रहा, जो फिल्म आपको जल दिखाएं यान की 11 अगस्त 2013 को यार यह सिनेमा गरुमे यार तो कोण कोण देखने जाएगा गदर्टू कमेंट में जरूर बताना बात करूँ हम यह एक शिप्लिम जो हने वालिए और व्प अएकशन ड्रमा फिल्म हने वालिए जिस फिल्म के अंदर आपको सनी देओल, ऐसे अर्जुन के रोल में नज़र आने वाले है, जैकी सरोप, जैकी सन के रोल में, वहीं पर संजेद अद बल्लू के रोल में, और मितुन्दा, आपको नज़र आएंगे एडा भगत के रोल में, जी आँ दोस्ता आपका दर इस फि जो होने वाले है, जिस फिल्म को डारेक्शन देरे, एम पद्माक कुमार, जिन्होंना असली फिल्म यनि कि जोजफ को बनाया था, और उसी का यह ओफिशली रिमेक होने वाला है, जिस फिल्म के लिए रोल में, आपको सनी दियोल, चितरंगा-धास और रविकेशन नज़र आने वाले और इस फिल्म की जिए सूटिंग है और मैं आपको पताई चुक हूँ यह फिल्म ऑफिशली रिमेक है मलयालम इंडेश्टी की फिल्म जोसफ का जिसकी कहानी काफी जादा थ्रिल और एक्सन से भरी हुई थी और यह फिल्म देखो सूपरडू पर हिट रही थी लेकिन अब बॉली गुड की यह फिल्म सूपरडू पर हिट रहीगी या वो तो अभी नहीं कनफर्म पता है लेकिन हाँ फिल्म की जिए सूटिंग है वो पूहतरी कि इससे कंप्लीट हो चुकी है और इस फिल्म को भी 2023 में रिलीस किया जाएगा जिसका अनॉंसमेंट जल्द होने वाला है रिलीस डेट का दोस्तो लाहाओड नाइनिटी फॉट्टी सेवन जोकी एक्सें ड्रामा फिल्म होने वाली है जिस फिल्म को डारेक्शन देरे राजकुमार संतोसी जो की दामनी घायल और घातक जैसी बैतरीन फिल्म हैं बना चुके है सनी देवल के साथ तो इस फिल्म के लिए रूल में आपको सनी देवल नजन हैंगे और कहानी आपको दिखाई जाएगी इंडिया के पार्टीशन यान कि जब विवाजन हुआ था उननीस सो से तारीस में क्या क्या दूर दर साथी किन किन लोगों की और क्या कुछ हुआ था जैसे कि थोड़ा बहुत दो गदर में भी दिखाया गया तो उसी परकार का इसमें कॉंसेट दिखाया जाएगा लेकिन अलग लेवल का जिस फिल्म को 2023 में ही फिलोवर पर लाया जाने वाला है और इस फिल्म को पड्यूस राजकुमार संतोसी ही करने वाले जिस फिल्म को रिलिस किया जाएगा 2024 में दोस्तो ये मजदूर का हाथ है का लोहाब बिगला कर उसका आकार बदल देता है जहाँ पर बॉबी देवल और सनी देवल तो बॉक्सर रह चुके अब होंगे करन देवल जिस फिल्म की सूटिंग 2023 में ही फिलोर पर आने वाली है आइटल क्राइम त्रिल ड्रामा फिल्म जिस फिल्म को डिरेक्शन दे रहे आर बाल की जो की संदेवल के साथ हाल फिलान में यानकी 2022 में चुप जैसी सूपर हिट फिल्म बना चुके है तो इस फिल्म को 2023 में स्टार्ट किया जाएगा और इसे जो पर्डियूस कररे हैं वो आर बाल की है निकि हॉप प्रिडेक्शन के बैर तेले इस फिल्म को बनाया जाएगा जो आपको 2024 में देखना को मिलेगी सिनिमा गरों में यार लोको सनि देगल की काफी सावी फिल्म है ये जिसका नाम है Border 2 जो की War Action Drama Film होने वाली है जिस फिल्म को डाक्षेन जेपी दता ही देंगे इस फिल्म का जो tramid अनौन वो नहीं हो पाया था लेकिन जेपी दता ने hal final में यानी कि 2022 में मीडिया के सामने confense किया था कि इस film की स्किप्ट में पूटे केसे लिख चुका हूं और फिल्म भी जल्द आने वाले है फिलूर पर लेगिन इस film के जो राइट है वह राइट है बाइसा बहरत के पास है इनकी भरसा के पास और वह राइट लेने में टाइम लग रहा है 2023 और 2024 में और साथ में Border 2 भी तो इनमें से कौन सी फिल्म का आगो बेस सब्सक्राइब कमेंट में जिरू किताएगा मिलते हैं नेस्ट अप्रेट के साथ जब ते कलिए बाई बाई यार